वेलकम टू ओल और आज मैं डिस्केशन करूंगा SSB स्टाप सिलेक्शन बोर्ड बोर्ड बोडिशा जो लेक्टर सिपर न गवर्मन डिवर्मन डिवर्डड कर ले जो बोडिशा का हुआ था फिजिक्स के बारे में तो उसका अजब में परफर अनलिसिस और एक्सपेटर कट अब किसना जा सकता है उसके बारे में डिस्केशन करूंगा कि कैसा जा सकता है सिलेक्शन मार्क और कैसा एक्जाम प्रफर वाया था और कुछ कंट्रेवर्ड सेल क्वेश्चेन जो एंसर की में कर लाता है सायद उसका अप्शन में थोड़ाव दिस्केशन करूंगा आप चाहिए कंप्रेंट कर सकते हैं चले देखते हैं फिर जो 60% easy question 20% moderate 20% difficult question था और हम कर सकते थे लेकिन थोड़ा गलत होने के चांस ने बहुत जादा बढ़ जाते हैं उसके बद्द क्लासिकाल पार्ट क्लासिकाल पार्ट में moderate वाईजी question आया था कुछ कोस्चेन डारेट हो सकते थे कुछ कोस्चेन थोड़ा टर्की थे और ये फि उसके बाद electromagnetic theory जो हता है उसके माट्रेट और difficult level था ये थोड़ा difficult था कुछ लोगों ने मुझे बताया कि difficult था और calculation best question आता था एक्जाम में तो थोड़ा difficult हो सकता था इस पार्ट में जो हुआ उसके बाद quantum mechanics में थोड़ा एबरेज और difficult question था एबरेज question ज्यादा थे लेकिन ज्याद तर डिवरेज और difficult level question था न्युकलर फिक्स वाद फूल एजी 10th और 12th level question था फूल एजी question था हम लोग 25 question एजी कर सकते थे उसके बाद solid strategy था एजी question आया था थोड़ा calculation based question था जो भी हम कर सकते थे उसके बाद चले देखते हैं कर सकते थे उसके बाद average item question हम कितने 80-85 question हम average item कर सकते थे इससाइन में easily कि 180 minute में 165 question करना था और bubble मानना था तो सब question पढ़कर मानना थो डिफिकल्ट है सब्सक्राइब कर सकते हैं चले देखते हैं कि एंसर की रिलीज वा तो उसका कोई बाद नहीं क्लासिकल फिजिमें जो question रिलीज वा एंसर की जो रिलीज वा है उसका 28 question नहीं देख सकते हैं कि कानोनिकल ट्रास में पुछा गया है और poison bracket हम जानते हैं कि वहां हमने से कानोनिकल ट्रास बहता है यह poison bracket का सिंबल है लेकिन option में टी दिया है एंसर की में हुझे लग रहा है उसके बाद जाकोब आइटेंटिटी पुछा है जाकोब इटेंटिटी यह यह बीसी बीसी यह एक्सर की में पी दिया है तो यह बड़ा कलद लग रहा है तो उसके बाद question number 90 90 यह फिरी particular general function x1 by x2 where a and are constant हुए और दा अन्सर्ट पर पुछा है लगा answer जानते हैं कि del x del p गटता है एक एक्स क्रोस बाइट रहा है यह question में यह बीसा रहता है है यह एंसार होना जाहेता है चले देखते फिर और फॉर्ट क्वेश्चेन फिर निज्यक्तिस्ट क्वेश्चेन यह फिर फॉल्गी मेत्रिक्स फर्शी सिग्मा एक्स पाले सिन्टिसीग माव जिलाइब । नज़ाई 0 होता है वान जिरो जिरो माइनोस वान होता है सिग्मा जेट सो यह अप्शन सी दिया है जो कि कोई भी मुझे साटिस्पाइड नहीं करते है लेकिन ज्यादा जाना का चांस से नहीं कि 50% से जाना का चांस से क्योंकि मुझे लग रहा है कि यूद्टी-टी-टी-शिक्स मार्च सेलेक्शन तर जा सकता है फीच्डी के लिए